अभी सब्स्ट्राइब करें हमारे यूट्योब चैनल पीशुर टीवी को और देखिए वीडियोस सबसे पहले ती मंडप आत्मग्यान मंडप और चौथा मंडप है मा के भवन का वो है एकांत मंडप इसको समझ लीजिए पूरा देविय तत्व समझ में आ जाएगा अस अखसल में इन मंडप के पीछे का रह से क्या है पहला मंडप क्या है श्रंगार हम दुनिया में आए डैकोरेशन के आसपास रहे हमें भी डैकोर किया गया खूब डैकोर हुए हम पहले हमारी में ने हमें डैकोर किया सुन्दर सुन्दर बनाया हमें माने सजाया हमें अच्छे बस्तर पेनाएं और फिर इस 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 परिस्तिती में हम पूरे जीवन रहे यह श्रंगार मंडप है लेकिन हमें सिर्फ यहीं नहीं टिकना है हमें और आगे जाना है जिसका दर्शन है मुक्ती मंडप हमें इस श्रंगार से मुक्ती लेनी है मतलब इसके आगे कुछ और है यहीं नहीं है चमकीले पत्थरों का मतलब यह यह लिए नहीं है कि हम यहीं रुक जाएं कि आँगे भी यात्रा है और जिसन तुम इन सारी चीज़ों से यह जो शरंगार का मतलब सिर्फ यह जो उपर का decoration ही नहीं है श्रंगार का मतलब है हमारे आसपास जो भी लोग हैं उनके साथ जो हमारे attachments हैं जुडाओं हैं और उनस सबसे भी मुक्ती जिस दिन आप इसे जान जाएंगे तो इसकी practice करते करते आप मुक्ती मंदप में प्रवेश करेंगे और जब आप मुक्ती मंदप में प्रवेश करेंगे तो फिर आपको आत्मग्यान होगा ओहो मैं तो ये हूँ और जिस दिन तुम्हें आत्मग्यान प्राप्त हो जाएगा तुम shift कर जाओगे एकांत मंदप में फिर तुम्हें किसी की जरूदत रही पड़ेगी इसलिए जो ध्यानी लोग हैं जो योगी लोग हैं वे एक जगा बैट के अपने आनंद को क्योंकि उनके पास अब योग की वो शक्टी आ गई है आप और हम क्या करते हैं आप और हम यहां दोस्ट ढून रहे हैं दोस्ट बना रहे हैं अब आप गटना देखिए आप एक योगी जब एक योगी मित्र बनाता है तो योगी हो सकता है कि यहां से बीस लाक प्रकाशवर्ष दूर किसी ग्रहे पर जाकर किसी विक्तिकों मित्र बना रहा हो योग की ताकत से जिसको सुक्ष्म शरीर की ताकत कहती है जब आप उसमें चले जाते हैं तो आप विस्पोट के तरह आपका सुक्ष्म जो दर्शन है वो फूटता है और अंतरक्ष्म जाकर लोगों से जुड़ता है क्योंकि वो अंतरक्ष्म की यात्रा करता है आपका बॉड़ी यही है और आपके मित्र पता पड़ा प्लेनेटिकल सुच्वेशन में है अलग-अलग प्लेनेट पर है विचार कौन सा बड़ा है यह सोचने वाली बात और ऐसा होता है लोग कर रहेगा